आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। पिछली वीडियो में हमने प्रत्यक्ष विधि द्वारा वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य ज्ञात करना सीखा था। आज हम इस पर आधारित कुछ दिलचस्प उदाहरण देखते हैं। किसी नगर में 45 दिनों में प्रतिदिन होने वाली बारिश की मात्रा दी गई सारणी में दर्शाई गई है। इन 45 दिनों में होने वाली बारिश का माध्य ज्ञात कीजिए। दिए गए उदाहरण से हम देख सकते हैं कि यह अवर्गीकृत आंकड़ों की व्यवस्था है, जहाँ न्यूनतम बारिश 10 मिलीमीटर और अधिकतम बारिश 100 मिलीमीटर है। इसलिए सबसे पहले हम इनकी एक अवर्गीकृत बारंबारता बंटन सारणी का निर्माण करते हैं, जिसे इस प्रकार दर्शाते हैं। यहाँ हम देख सकते हैं कि आंकड़ों की संख्या बहुत अधिक है। अतः इसे आसानी से समझने के लिए इन अवर्गीकृत आंकड़ों को समूहों में वर्गीकृत यानी बांट देते हैं, जहाँ वर्गीकृत आंकड़ों की चौड़ाई को 15 का वर्ग अंतराल बनाकर उन्हें वर्गीकृत आंकड़ों में बदलते हैं और वर्ग अंतरालों की बारंबारताएँ यानी fi निर्दिष्ट करते हैं, जिसे निम्न सारणी से दर्शाते हैं। तो क्या अब आप इस सारणी की सहायता से इसका माध्य ज्ञात कर सकते हैं? बिल्कुल सही। माध्य ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हम प्रत्येक वर्ग अंतराल के वर्ग चिन्ह या मध्य बिंदु को ज्ञात करते हैं, जिसे xi से दर्शाते हैं। माध्य प्राप्त करने के लिए इन सभी मध्य बिंदुओं का गुणन इनकी संगत बारंबारताओं से कर इनके योगफल 2047.5 में इनकी बारंबारताओं के योग 45 का भाग देते हैं, जिसे हल करने पर 45.5 मिलता है। अतः हम कह सकते हैं कि 45 दिनों में होने वाली बारिश का माध्य 45.5 मिलीमीटर है। आज इस वीडियो में हमने प्रत्यक्ष विधि द्वारा वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य ज्ञात करने पर आधारित एक दिलचस्प उदाहरण देखा। अगली वीडियो में हम देखेंगे कि प्रत्यक्ष विधि द्वारा वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य ज्ञात करते समय साधारणतः क्या गलतियाँ हो सकती हैं।